सो ये गाइस, कैसे आप सब लोग? I hope कैसा लग जाए बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल डिजिटल मंजीत। सो आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं FX के कुछ और टूल्स जिनकी मदद से हम जो है आज थ्री डी चीज़ें को जो है क्रिएट करके देखने वाले हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो मैंने जो है यहाँ पे अभी एक ब्लैक कलर की एक सॉलिड कलर लेयर ले रखी है और साथ में हमने जो है एक सिंपल सा एक रेक्टेंगल लेके रखा है जो कि है रेड कलर में। ओके, नीचे एक सॉलिड कलर लेयर है और ये क्या है, सॉलिड कलर लेयर कैसे बनती है और ये आगे इसका ये वाइट वाइट से क्या चीज़ लगी हुई है, ये सभी आपको नहीं पता है। तो अगर आपको इसको क्रिएट करना है, एक सिंपल सा तरीका बता देता हूँ, आप इसको अभी यूज़ कर सकते हैं। बट क्या है ये सारी चीज़ें अपन आगे कवर अप ज़रूर करने वाले हैं, ठीक है। आपको यहाँ पे जो है ये बीच में एक सर्कल वाला जो आइकन है इस पर क्लिक करना है। बेसिकली इसका नाम है एडजस्टमेंट लेयर। सो इसके अंदर आपको हमेशा सबसे ऊपर में जो एक सॉलिड कलर मिल जाएगा, आपको इसको क्लिक करना है। तो यहाँ पे आपके पास में एक विंडो ओपन होगी, यहाँ पे आपको कलर सेलेक्ट कर लेना है जो भी आपको कलर चाहिए। सो आप क्लिक करेंगे ओके, तो यहाँ पे आपके पास में सेम एक लेयर क्रिएट हो जाएगी, राइट। सो इस तरीके से क्रिएट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सो इसके इस रेक्टेंगल के ऊपर जो आज हम पूरा का पूरा एक्सपेरिमेंट अपना करने वाले हैं। सो स्टार्ट करते हैं FX का पार्ट थ्री। सो FX के अंदर चलते हैं और ये रहा हमारे पास में बेवल एंड एम्बॉस। सबसे ऊपर होता है बेवल एंड एम्बॉस। सो इस पर क्लिक करते हैं तो अब अगर आप देखें, मैं एक बार इसको क्लिक ओके करता हूँ। अब बिफोर आफ्टर क्या है, एक बहुत छोटा सा डिफरेंस फॉर now दिख रहा है जो कि अभी आप देख सकते हैं। फिर इसके बारे में अपन और थोड़ी जब सेटिंग्स देखेंगे अभी तो फिर आपको समझ में आ जाएगा। सी this, पहले ही ऐसा था बिल्कुल सिंपल सा, और अब थोड़ा सा इसके अंदर एक बॉर्डर ऐड हो चुका है। बेसिकली आप बोल सकते हो कि यहाँ पे हमारे पास में कुछ थ्री डी एलिमेंट्स जैसा कुछ दिखने लग गया है, ठीक है। ओके, अब इसमें वापस से चलते हैं बेवल एंड एम्बॉस के अंदर। सो यहाँ पे हमारे पास में कुछ अलग ऑप्शंस होते हैं, लाइक आउटर बेवल है, ये इनर बेवल है, एम्बॉस है, या फिर पिलो एम्बॉस है, या स्ट्रोक एम्बॉस है। अब इन सब के बारे में अगर आप ध्यान से देखें तो आप यहाँ पे अगर चलते हैं सबसे पहले आउटर आउटर बेवल, ठीक है। सो, हमारा जो रेक्टेंगल है वो यहाँ तक है, राइट, और इसी के बाहर हमारा जो इससे बाहर था जो हमारा रेक्टेंगल है वो अफेक्ट नहीं होगा। रेक्टेंगल के आउटसाइड के ऊपर हमारे पास में यहाँ पे जो बेवल देखने को मिलेगा, राइट। सो ये होता है आपका आउटर बेवल। फिर आता है आपका इनर बेवल। इनर बेवल क्या करता है, ये रेक्टेंगल का हमारा जो रेक्टेंगल का आउटर पार्ट बिल्कुल अफेक्ट नहीं होगा, इनर जो हमारा रेक्टेंगल के इनसाइड वाली चीज है वो अफेक्ट होंगी। Then आता है हमारे पास में एम्बॉस। एम्बॉस क्या करता है, बेसिकली ये बीच का रहता है। जैसे अगर आप देखें तो हमारे पास में एक बहुत सॉफ्ट सी एक एज बनने का यहाँ पे दिख रही है जो कि आउट में भी रहती है और इन में भी रहती है, ठीक है। आ, फिर आते हैं पिलो एम्बॉस के अंदर, तो ये सिर्फ हमारे एम्बॉस रहता है, यानी कि एक बेसिकली सॉफ्ट चीज़ करने के लिए, सॉफ्ट एजेस करने के लिए। सो ये हमारा पिलो एम्बॉस होता है। और लास्ट होता है स्ट्रोक एम्बॉस, जिसको जो बिल्कुल ही मिनिमल हमारे पास में देखने को मिलता है, ठीक है।
सो अभी के लिए अपन जो है इसको इनर बेवल पे रखते हैं और यहाँ पे अपन टेक्निक को स्मूथ या मतलब ऐसे स्मूथ चाहिए या ऐसा कुछ चीजल हार्ड, यानी कि अभी देख सकते हैं एक हार्ड एज वाला चाहिए, या फिर आपको चिजल सॉफ्ट यानी कि हार्ड भी रहेगा, लेकिन ये अगर आप देखें तो एजेस के ऊपर हल्की सी एक सॉफ्टनेस यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी, ठीक है। सो अभी के लिए अपन जो है सॉफ्ट के साथ में चलते हैं। ये डेप्थ है, आपको कितनी डेप्थ चाहिए वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। साइज, कितना ज़्यादा साइज आपको चाहिए, यानी कि आपका जो एज है ये आपका कितना साइज की एज है, सो आप यहाँ पे बता सकते हैं। जैसे अब अगर आप देखें सो पहला और बिफोर आफ्टर अगर हम देखना चाहें तो ये था बिफोर, बिल्कुल विदाउट थ्री डी, और अब हमारे पास में जो एकदम अच्छा सा three D kind of look हमको यहाँ पे देखने को मिल गया है, ठीक है, ओके। और यहाँ पे आता है सॉफ्टन, कितनी सॉफ्ट आपको चाहिए वो आपके ऊपर पूरा है, ठीक है। और अब चलते हैं अगर चिजल हार्ड में, तो सी आपको इस, इस टाइप का एक हार्ड बटन देखने को यहाँ पे देख मिल जाता है। और लास्ट आता है आपका चिजल सॉफ्ट, ये एक हल्का सा एज, सॉफ्ट एजेस आ जाते हैं और साथ में आपको यहाँ पे सॉफ्टनेस जितनी चाहिए वो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, ओके। अब मैं चाहिए कि डाउन में चाहिए, डाउन होता है कि लाइट आपकी इस एरिया से आ रही है, यहाँ से लेकर के, यानी कि हमारा जो लेफ्ट साइड है और हमारा जो बॉटम साइड है, इस तरह से अगर आपकी लाइट आ रही है तो। और अगर आप अप करते हैं तो या, यानी कि आपका टॉप साइड पे या राइट साइड पे जो हमारी लाइटिंग आ रही है वो, ठीक है। ये एंगल है हमारी लाइटिंग का एंगल आपको क्या चाहिए वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। सामने से लाइटिंग आ रही है तो कैसा लगेगा, ठीक है, ये आप लाइटिंग कितना दूर जा रही है और एकदम एग्जैक्टली ऊपर से आ रही है तो एग्जैक्टली साइड से आ रही है तो ठीक है, थोड़ा सा बीच में से आ रही है। सो ये सारी चीज़ें आप यहाँ से एंगल के हिसाब से यहाँ पे कर सकते हैं। और ये यूज़ ग्लोबल लाइट हमेशा टिक करके रखिएगा। अभी मैं क्यों बोल रहा हूँ यूज़ ग्लोबल लाइट टिक करके रखिएगा, ये जब अपन आगे देखेंगे ड्रॉप शेडो के बारे में और अच्छे से तो आपको समझ में आ जाएगा ये यूज़ ग्लोबल लाइट क्या करता है। बेसिकली एक बहुत अच्छा टूल है, एक बहुत अच्छा टिक है, जिससे अगर आप ये लगा के रखते हैं, इसको चेक रखते हैं तो आप बहुत सारी चीज़ें बहुत आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, ओके। यहाँ पे ग्लॉस कंटूर बेसिकली अभी अगर आप देखें तो हमारा उसमें पैटर्न के रूप में हमारा उसमें कुछ भी नहीं है, लेकिन अगर मैं जाऊँ यहाँ पे कॉन्टोर की जगह, यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कॉन्टोर्स हैं, तो यहाँ पे देखें तो बहुत अलग अलग टाइप के हमें पैटर्न्स देखने को मिलते हैं, ठीक है। सो ये जितने भी पैटर्न्स हैं ये सारे हमारे कॉन्टोर को, यानी कि किस टाइप से हमारी लाइटिंग की शेप बनने वाली है, ये हम उसको ये बता रहे हैं कि किस टाइप का लाइटिंग का शेप है, ठीक है। सो ये वो होता है तरीका, ठीक है। तो अगर आपको इसको खुद का मैनुअली बनाना है तो वो अपन जैसे अब यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो हमारे पास में यहाँ पे ये बन गया, ठीक है। अब ये हमारे पास में है, तो जैसा भी अगर आप क्रिएट करना चाहें तो आप क्रिएट कर सकते हैं। एक पॉइंट यहाँ क्रिएट करके ऐसे ऊपर ले गए, नीचे ले गए, वो आपके ऊपर है टोटली, आपको कैसा चाहिए जैसा चाहिए वो आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। और मैंने पहले भी बताया था वाइट चाहिए, लाइट में स्क्रीन रखना है, सीधे से अगर आप देखें तो वाइट है तो स्क्रीन आ रहा है, ब्लैक है तो मल्टीप्लाई आ रहा है। ओपेसिटी यानी कि जो शाइन की ओपेसिटी है वगैरह, ये सब चीज़ें अगर आप यहाँ पे करना चाहें तो आप यहाँ से कर सकते हो कि कितना हार्श चाहिए या कितना नहीं चाहिए, ठीक है।
सो ये होता है तरीका बेवल एंड एम्बॉस को यूज़ करने का। तो अगर मैं इसको बिफोर आफ्टर दिखाऊं, अब तब से लेके अभी तक अपन ने क्या देखा, तो ये था हमारा एक बिल्कुल ब्लैंक एक स्क्वायर, रेड स्क्वायर, लेकिन अब हमारे पास में एक थ्री डी रेड स्क्वायर, एक काइंड ऑफ बटन जैसा कुछ देखने को मिल रहा है, जिसके ऊपर ऐसा लग रहा है कि एक जो है हमारा मेटल टेक्सचर है। सो दैट्स वाई इस टाइप की एक शाइन हमको यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो आई होप कि आपको ये बेवल एंड एम्बॉस जो है किस तरीके से यूज़ करना है समझ में आया होगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।